Hello students, आप सभी का हमारे YouTube channel vidya math में बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cardon's method से रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर। और जैसा कि इससे पहले वाले वीडियो में अलजेब्रा एंड ट्रिग्नोमेट्री में मैंने डिस्कस किया था कि cardon's method क्या होता है और उससे रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन को भी सॉल्व किया था, जिसकी वीडियोज आप आई टैब पर क्लिक करके देख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन मैंने ले रखा है और जैसा कि आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को prove that the roots of the equation, right, इस इक्वेशन के जो रूट्स होंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल फॉर्म में है, राइट। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके जो रूट्स ये हैं इन्हें फाइंड करने के लिए आपको डिमायर्स थ्योरम का यूज करना पड़ेगा, राइट। और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में बिल्कुल ही पूछा जाता है, ओके। तो देखिए यहाँ पर किस तरीके से मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ, राइट। और यहाँ पर ये इक्वेशन आपको दे रखा है x cube minus three x plus one equals to zero, right. Cardon's method तभी यूज होता है जब उसका सेकेंड टर्म रिमूव हो, राइट। सेकेंड टर्म मीन्स कि एक्स स्क्वायर वाला टर्म, राइट, ये होना ही नहीं चाहिए। तो इस इक्वेशन में आप देख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर वाला टर्म है नहीं, राइट। तो इसे सॉल्व कैसे करते हैं इसका टेक्निक भी आपको पता है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, मान लेंगे let let x equal u to the power one by three plus v to the power one by three, right. हम यहाँ पर ऐसा कुछ मान लेंगे। This is equation number one, right. और इसके बाद हम क्या करते हैं, क्यूब कर देते हैं दोनों side, right. Now cubing cubing both side, both side, right, both sides. तो देखिए ये क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब, और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, sorry, x cube equals u to the power one by three plus v to the power one by three का होल क्यू हो जाएगा, राइट। और यहाँ पर आप इसे और आगे सिंप्लीफाई करिए, सो ए का क्यू, राइट। मैं आपको बता दूं कि u to the power one by three है, इस पर थ्री होगा तो थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, ओनली क्या बच गया, यू बच गया, राइट। ये हो जाएगा यू और यहाँ पर हो जाएगा v, यानी a cube plus b cube plus three a b. Clear. थोड़ा सा आपको ये प्रोसेस लंबा लग रहा होगा, राइट, बट एक एक स्टेप आपको सीखते हुए चलना है, राइट। क्वेश्चन b.sc में थोड़े से बड़े होते हैं, राइट, लेकिन घबराना नहीं है आपको, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हो गया x का क्यू, राइट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे हमने मान लिया हुआ है x, राइट। तो यहाँ पर हम इसके प्लेस पर x पुट कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सो x मैंने मान लीजिए कि मैंने x पुट कर दिया और इस टर्म को मैं लेफ्ट साइड ला रहा हूँ। सो ये हो जाएगा minus three u to the power one by three into v to the power one by three x minus u plus v, right, equals to zero. Okay, this is equation number one and this is equation number two, right. अब यहाँ पे हम इक्वेशन वन और टू से कंपेयर करेंगे, right. Comparing comparing equation one and two, right. तो कंपेयर करने पर हमें क्या पता चल रहा है, यहाँ से आप देख सकते हैं कि माइनस थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, राइट। देखिए हम एक्स का कोफिशिएंट कंपेयर कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ हो गया थ्री से थ्री कैंसिल यानी वन, यानी ये हो गया आपका u to the power one by three into one minute, u to the power one by three into v to the power one by three, ये हो गया आपका वन, राइट। अब ये पावर सेम है तो आप यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं, तो कलेक्ट करेंगे तो यू भी पे पावर वन बाई थ्री होगा, पावर जब जाएगा तो इधर। अच्छा यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, हर बार मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए कि ए पे पावर पी बाई क्यू है, इधर मान लीजिए कि आर है, ऐसा कुछ है, राइट। जब पावर ट्रांसफ़र होता है तो ये कुछ इस तरह से हो जाता है। मान लीजिए पावर का जब ट्रांसफ़र होगा तो ये इधर जाके क्यू बाई पी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्यू बाई पी हो जाएगा। क्लियर बात? मैं आपको हर बात बताते चलता हूं ताकि आपको कहीं से कोई डाउट हो ना, right. So this is one, क्योंकि ये थ्री होगा तो वन पे पावर थ्री, तो ये वही रहेगा। क्लियर बात? नो। यहाँ पे अगर आप कंपेयर करें तो आप पाएंगे कि वन मिनट, राइट, ये u plus we वाला, राइट, माइनस u plus we और यहाँ पर है वन, राइट। कांस्टेंट टर्म से आप कंपेयर कर रहे हैं, so u plus v equals to minus one, right. अब इसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, now u and v are the roots of the quadratic equation, right. Since since u and v are the roots of roots of quadratic Equation, t का स्क्वायर ले लीजिए, राइट। आपको पता है ना कि अगर दो रूट्स किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मेरा मतलब कि अगर आपको दो रूट्स दिए हैं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप बनाते कैसे हैं, उसके लिए फार्मूला हम ये यूज करते हैं, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta, right. अरे भाई यहाँ पर u और भी दो रूट्स हमने माने हैं तो अल्फा बीटा की जगह पे u और भी हो जाएगा, राइट। तो u plus v means कि ये आया है minus one, so minus minus plus हो जाएगा, राइट। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, You into we होगा तो you into we की वैल्यू वन, राइट। तो यहाँ से ये t इक्वल्स क्या आ जाएगा, t इक्वल्स आ जाएगा minus one plus minus root of, क्योंकि आपने फार्मूला पढ़ा हुआ है, x इक्वल क्या होता है, quadratic formula, minus b plus minus root of b का square minus four a c divided by two a, right. ये फार्मूला होता है, तो इसी का फार्मूले पर मैं यहाँ पे ये लिख रहा हूँ। सो दिस इज वन, बिकॉज यहाँ पे t का कोफिशिएंट वन है, so one minus four, right, तो हो जाएगा माइनस थ्री, सो लिख सकते हैं थ्री आई, और यहाँ पर हो जाएगा ये कुछ इस तरीके से, राइट। मैं यहाँ पर इस चीज़ को क्लीन कर लेता हूँ, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि u इक्वल आ गया minus one plus root three i by two, और दूसरा आपका आ गया v equal minus one minus root three i by two. Clear बात। अब इसके हम रूट्स फाइंड करते हैं। जब u और v निकल जाते हैं तो रूट्स देखिए x इक्वल क्या होगा, u to the power one by three, v to the power one by three, right. Cardon's method की आप वीडियो जाके देखें अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो, ओके, आप आई टैब पर क्लिक करके देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने पूरा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, कहीं से आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगी, ओके। चलिए, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, u के प्लेस पर मैं ये पुट करूँगा minus one plus root three i, चलिए यहाँ पर इसको दो ऐसे कर लीजिए, राइट। सो ये कितना आ जाएगा वन बाई थ्री, और यहाँ पर आपका आ जाएगा minus one by two minus root three i by two. क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ, राइट। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर हम डिमायोस थ्योरम का यूज करेंगे, बिकॉज इमेजिनरी आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा, ए प्लस आई बी के फॉर्म में, राइट। तो अब मैं एक काम कर रहा हूँ, अच्छा नीचे आपको ये दिखाई पड़ रहा है ना, जरा मैं चेक कर लूँ, हाँ नीचे तो दिखाई पड़ रहा, ओके। थोड़ा सा आ, लाइट कम आ रहा होगा, राइट, मैं इसको क्लीन कर देता हूँ, ओके, वन मिनट। चलिए इसके बाद यहाँ पर now let let minus one by two equal r cos theta, right, and root three by two equal r sine theta, right. So r square equal क्या होगा, आपको पता है आर इक्वल रूट ऑफ इसका स्क्वायर हो जाएगा वन बाई फोर, इसका स्क्वायर हो जाएगा three by four, right. So four by four it means कि आर इक्वल वन, राइट। अच्छा, टेन थीटा कितना हो जाएगा, टेन थीटा इक्वल Sine by cos, right, आपको पता होगा, राइट। सीधे सीधे मैं यहाँ पे root three by root three ही होगा, राइट, कुछ ऐसा हो जाएगा टेन थीटा, राइट। अच्छा, ये आपको पता है टेन थीटा रूट थ्री क्या होता है, minus tan pi by three, tan साठ अंश की मान होती है रूट थ्री, राइट। अच्छा, ये माइनस में आया हुआ है तो आपको पता है माइनस कहाँ पे होगा, जैसे कि टेन का घर होता है, यानी आकर के ये पीछे रिटर्न चला गया होगा, राइट। तो यानी कहने का मतलब ये हो गया कि ये हो गया tan pi minus pi by three, right. तो ये हो गया टेन थीटा। देखिए ये तो आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए। Okay, so two pi, right, मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ three, three pi minus pi, it means two pi by three, right. Two pi by three it means theta equals, theta equals two pi by three. Clear बात, क्लियर बात, टू पाई बाई थ्री आ गया, राइट। तो चलिए अब मैं, अ, की का ये है, मैं डायरेक्ट यहाँ पर क्लीन करके लिख देता हूँ। थीटा इक्वल आ गया है आपका two pi by three, right. Again मैं इस चीज़ को लिख रहा हूँ, सो एक्स इक्वल, राइट, इसको हमने माना था R cos theta, right. Now कर लीजिए माइन प्लस, और यहाँ पर क्या हो जाएगा I into R sine theta whole to the power one by three, और ये कितना आ जाएगा R cos theta minus I into R sine theta whole to the power one by three, right. अच्छा, यहाँ पे R to the power one by three, R to the power one by three, R to the power one by three, right. मेरा मतलब कि आर को जब मैं कॉमन करूँगा तो ये अपना पावर बाहर लेके आएगा, right. So R to the power one by three, right, पूरे में से मैं बाहर निकाल लिया हूँ, राइट। ये हो जाएगा cos theta plus I sine theta whole to the power one by three plus, और यहाँ पर ये क्या आ जाएगा cos theta minus I, sorry I into sine theta whole to the power one by three. Clear बात। अच्छा, आर के प्लेस पर अगर मैं वन, चलिए अभी रखिएगा, राइट। यहाँ पर देखिए डिमाइवर्स थ्योरम से एक्चुअली यहाँ पर होगा क्या कि ये पावर आगे आ जाएगा, राइट। सो ये हो जाएगा R to the power one by three. जब ये आए, आगे आएगा तो ये कुछ इस तरीके से आता है, two n pi plus theta, right, by three. Okay, clear बात। आप इस चीज़ को इस तरह से लिखना पड़ेगा, राइट। अगर आप डिवाइडर थ्योरम पढ़े होंगे तो ये चीज़ आपको पता होगा, I into R, sorry I two n pi plus theta by क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थ्री।
क्लियर बात। अच्छा, फिर इसके बाद इसको भी आप लिख सकते हैं cos two n pi plus theta by three, right. अब मैं इसको क्लीन कर दे रहा हूँ क्योंकि अब हमें नहीं लगता कि इस चीज़ की ज़रूरत है यहाँ पे। ओके राइट, नाउ फिर इसके बाद क्या होगा, minus I into sine two n pi plus theta by three. जो कट रहा है उसको कट कर दीजिए। यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये यहाँ से ये कस, यहाँ से ये कैंसिल हो गया, राइट। तो वास्तव में आपके पास क्या बचा, आपके पास बचा हुआ है आर के प्लेस पर अगर आप वन पुट करते हैं, so this is x equal, यहाँ पर ये आपका आ गया, right, two two cos two n pi plus theta by three. Clear बात? आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी, राइट। आप इस चीज़ को चाहें तो कुछ ऐसा भी लिख सकते हैं, two n pi by, one minute, two n pi by three plus theta by three. Clear बात, क्योंकि यही बचा हुआ है, राइट। अब यहाँ पे देखिए डिमायर्स थ्योरम मैं आपको पढ़ा दूंगा, राइट, आगे बुक में है डिमायर्स थ्योरम, में अच्छे तरीके से पढ़ना भी है, राइट। इसकी वीडियो भी मैं अपलोड किया होगा कि किस तरीके से ये यहाँ पर ये सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं, राइट। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये एन, एन क्या है, वेयर एन इक्वल्स टू, यहाँ पर एन की वैल्यू हम पुट करेंगे one two three and so on, right. तो हमें एक्चुअली कितनी वैल्यू चाहिए, यहाँ पे थ्री है तो तीन रूट्स होंगे इसके, तो फिर बाकी रख, रखने से कोई मतलब है नहीं, राइट। तो यहाँ पर देखिए, सो पहला रूट कितना आ गया, मैं इसे यहाँ वन लिख रहा हूँ, so this is two cos, देखिए थीटा के जगह पे हम वैल्यू पुट करेंगे two pi by three, two pi by three means, अब एक काम करिए रख ही लीजिए तब आप काम आगे करिए, right. So this is two cos two n pi by three plus two pi by nine, right. Put n equal one two and three, so x one, this is the first root, right. If you put, so two cos, यहाँ पर देखिए वन होगा, right, two pi three, denominator equal है नहीं, राइट। तो इक्वल करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, सो थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन हो जाएगा, और यहाँ पे सिक्स, सिक्स और टू ये eight, eight pi by nine, so this is eight pi by nine, right. Now मैं टू पुट कर रहा हूँ, सो टू कॉस, यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व और टू, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चौदह pi by nine, right. So x three by, यहाँ पर आप क्या करेंगे, थ्री पुट करेंगे, राइट। थ्री से थ्री तो एक कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आप थ्री पुट करेंगे थ्री से three cancel, two pi by only two pi, राइट। थ्री पुट करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा टू पाई, नौ दूना अट्ठारह, सॉरी मैं कहीं कुछ गलत कर रहा हूँ क्या, जब हम थ्री पुट करेंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल, सॉरी देख लेते हैं हम यहाँ पे, वो यही आएगा, राइट। तो यहाँ पे आ जाएगा two pi plus two pi by nine, और आपको पता है कि cos two pi right plus पहले ही घर में जा रहा है, राइट, टू पाई लगा है, कास चेंज होगा नहीं, so this is two cos two pi by nine. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो चीज़ें अपने को प्रूफ करना था वो मैंने प्रूफ कर दिया, राइट। इसके जो रूट्स होंगे, रूट्स होंगे वो कुछ ऐसे होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, right, so roots are two cos two pi by nine comma two cos eight pi by nine, right. और ये कुछ इस तरीके से आ गया और ये चीज़ अपने को प्रूव करना था, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करा, राइट। और जिस तरीके से ये फर्स्ट क्वेश्चन है सेम टू सेम, कहीं आपको कुछ चेंज करना नहीं है, मेरा मतलब कि अंक वगैरह है तो चेंज तो करना ही है, राइट। लेकिन जो जो मैं टेक्निक यहाँ पे लगाया हूँ उसमें आपको कोई परिवर्तन नहीं करना है, उसी टेक्निक से आप चाहेंगे तो इस क्वेश्चन को भी आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यह भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और यह भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, राइट। तो आप इन दोनों क्वेश्चन को अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिएगा, राइट। अगर फिर भी आप इस क्वेश्चन के सोल्यूशन पाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर यदि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन हैं तो वहाँ पर भी आप अपने इस क्वेश्चन को मेरे पास भेज सकते हैं और इसका जो है कि सोल्यूशन फाइंड कर सकते हैं। और एक और रिक्वेस्ट मैं आपके आपसे करूंगा कि प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करते रहें, और यदि आप नए स्टूडेंट्स हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इसके साथ साथ आप बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नए वीडियोज़ की जो नोटिफिकेशन है वो आपको कंटिन्यूअस मिलती रहेगी।